नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आइए शुरू करते हैं आज का सवाल हमारा any base subtraction. Any base subtraction, इस क्वेश्चन में हमें दो नंबर्स दिए गए हैं n1 और n2, जो कि हमें किसी एक बेस में दिए गए हैं b। अब हमें उन नंबर्स में से, हम एज्यूम कर रहे हैं n2 हमारा बड़ा नंबर है, उसमें से हमें n1 को रिड्यूस करना है, माइनस करना है, और जो आंसर है हमें उसी बेस के अंदर देना है जो कि हमारा है b। अब इसमें इसकी एक बेसिक अप्रोच है जो कि शायद मैं सोचता हूँ कि आप लोग यार माइंड में अब तक आ भी गई होगी कि यार हम क्या करेंगे, दोनों नंबर्स को उठाएंगे, डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं, डेसिमल में ऑपरेशन करके वापस से अपने आंसर को कन्वर्ट कर देंगे। बट यार वो ना थोड़ी लंबी अप्रोच है, हम उसकी तरफ नहीं जा रहे क्योंकि हमें पहले कन्वर्जन करना है फिर दोबारा कन्वर्जन करना है अपने बेस में। हम इसी n1 और n2 में ही कुछ ऐसे ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे कि हमारा जो आंसर है वो इसी बेस के अंदर आ जाए। वो एक बेटर अप्रोच होगी, है ना। तो हम उसी पे काम करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक एग्जांपल ले लेते हैं। अगर आप लोगों को आइडिया नहीं है कि बेस क्या होता है या फिर ये सब, तो मैं अपनी प्रीवियस वीडियो में एनी base addition में ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। प्लीज़ यार आप वो लोग देख, आप लोग जाके वो वाली वीडियो देखिए पहले। यही स्टार्ट करते हैं, पहले लॉजिक समझते हैं हमारी अप्रोच का। हम करेंगे क्या, हमने दो नंबर्स ले लिए। Suppose I am taking one two one two, उसमें से मुझे माइनस करना है हमारा नंबर 256। इसको मैं बेस 8 में ले रहा हूँ, ऑक्टल बेस में। ऑक्टल यानी कि 8 डिजिट से अपना नंबर सिस्टम रिप्रेजेंट करेगा, 0 से लेकर 7 तक के इसमें डिजिट्स अलाउड होंगे हमें। स्टार्ट करते हैं। हमारी अप्रोच क्या होगी, हम आखिरी के दो डिजिट्स उठाएंगे हमारे नंबर के, उनको माइनस करेंगे, उनका रिजल्ट यहाँ पे पुट करेंगे और ऐसे ऐसे हम शिफ्ट करते हुए चलेंगे। तो चलिए पहला एग्जाम्पल लेते हैं। हम इसमें से n2 में से 2 और n1 में से 6 उठाते हैं। 2 माइनस 6। अब यार 2 6 से छोटा है, 2 कहेगा यार मेरे बस की बात नहीं है कि मैं 6 को हरा सकूँ, मैं 6 को डिफीट कर सकूँ, यार मेरे से नहीं होगा। तो 2 क्या करेगा, अपने साइड वाले के पास जाएगा, उससे हेल्प मांगेगा, कहेगा यार तू एक काम कर, मुझे कुछ उधार दे दे, मैं उससे लड़ नहीं पा रहा हूँ, मुझे उसको देने हैं, मैं कर नहीं पा रहा हूँ, तू मुझे कुछ उधार दे दे। वो कहेगा चल ठीक है यार, मेरे यहाँ से तू एक ले जा। तो वो क्या करेगा, उसको एक तरह से 2 ने माइनस वन का कैरी दे दिया। एक्चुअली वो इससे बोरो कर रहा है, वो इससे ले रहा है, बट हम उसको रिप्रेजेंट करने के लिए अपनी आसानी के लिए हम ये समझते हैं कि उसने उससे माइनस वन का उसको कैरी दे दिया, उसमें से एक कम कर दिया और वो अपने पास ले आया। अब दोस्तों समझने वाली बात ये है कि वो कैरी जब वो उससे इसके पास आएगा, जब वो 1 से इस 2 के पास आ रहा है हमारा, तो ये कंसेप्ट मैंने पिछली उसमें भी समझाया था वीडियो में, आप वहाँ देख सकते हैं, बट मैं फिर भी थोड़ा सा रिकैप दे देता हूँ। जैसे 1 2 1 2 ही है ऑक्टल में, इसका रिप्रेजेंटेशन का मतलब क्या है, ये जो 2 है ये 2 इंटू एट की पावर 0 है, ये जो 1 है ये 2 इंटू एट की पावर 1 है, ये जो 2 है this is 2 into eight की power 2, this one is टू इंटू एट की पावर थ्री, ठीक है। तो ये इस तरह से है, यानी कि अगली पोजीशन पे, लेफ्ट वाली पोजीशन पे जो भी डिजिट है, जो भी नंबर है, वो इस वाली पोजीशन से आठ गुना ज़्यादा होता है, बेस टाइम्स ज़्यादा होता है, बेस की पावर्स में बढ़ते हुए चलते हैं। तो ये वाला जब यहाँ से एक आएगा इस टू के पास, तो एक नहीं आएंगे, यहाँ से आठ आएंगे, क्योंकि जब यहाँ से वो आठ गए होंगे इस साइड पे, तो वो ग्रुप बन के, उनका गुच्छा बन के लेफ्ट साइड में एक जाता है जब हम कैरी देते हैं, एडिशन में आपने देखा होगा। लेकिन इस केस में अब ये वापस ले रहा है उससे, तो यहाँ का एक, इस पोजीशन का, इस वन का एक इस पोजीशन पे जब आएगा, इस टू के पास जब आएगा, तो वो आठ बन के आएगा। तो ये जो हमारा टू है, हम इसमें प्लस एट करेंगे, ठीक है, और ये मिलके हमारा कितना हो जाएगा, टोटल टेन हो जाएगा। हम टेन में से सिक्स को माइनस करेंगे, हमारे पास आंसर आएगा फोर। ये हमारे आंसर का पार्ट बनेगा। अभी इसको डिवाइड नहीं कर पाया था तो हमने कैरी माइनस वन दे दिया था, उससे आठ ले लिए थे अपने, जो भी हमारा बेस है उसके इक्वल नंबर ले लिए थे, उसमें इसको प्लस करा और हमने माइनस कर दिया, ये हमारा फोर आंसर का पार्ट बन गया, ठीक है। आइए अगले वाले पार्ट को लेते हैं, अगले डिजिट्स को लेते हैं। हमारे अगले दो डिजिट्स हैं वन और फाइव। पहले तो हमें वन में से फाइव माइनस करना है, लेकिन अब बात करें वन के पास एक कैरी भी है माइनस वन। वो कहेगा यार पहले हिसाब किताब छुट्टा कर जो तेरे पास है, एक्चुअली जो नंबर है इससे कुछ लिया लेन देन हुई थी पहले, माइनस वन का कैरी है इसके पास। वो कहेगा यार पहले ये हिसाब करके इसको हम देखेंगे, ये एक्चुअली हमारा बन गया जीरो, ये नंबर अब हमारा जीरो था, हमने उसमें से माइनस वन इस कैरी दिया था और एक अपना यहाँ टू के पास भेज दिया था, तो अब ये नंबर जीरो रह गया। तो बेसिकली हमें जीरो में से फाइव को माइनस करना है। अब यार जीरो के बस की फिर से फाइव को माइनस करना नहीं है, जीरो का यार मैं तो छोटा पड़ गया, मुझे हेल्प की ज़रूरत है। वो क्या करेगा, अपने लेफ्ट वाले के पास जाएगा, टू के पास जाएगा, कह रहा है यार तू मुझे अपना एक दे दे। टू कहेगा चल यार ठीक है ले ले, वो माइनस वन का कैरी ले लेगा, अपने में से एक घटा के इसको दे देगा। लेकिन वो जब इस जीरो के पास आएगा, जैसे कि पिछले केस में हुआ था, तो वो बेस जितना बेस था हमारा उतने नंबर उतने डिजिट्स लेके आएगा, तो यहाँ पे जीरो प्लस एट हो जाएगा। आठ में से आप हम पाँच घटाएंगे, तीन हमारा आंसर हो जाएगा। ये तीन हमारा आंसर में इधर जुड़ जाएगा। ये एक्चुअली थ्री इंटू टेन होगा। ये भी कंसेप्ट मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था बेस एडिशन में, आप उसमें समझ गए होंगे कि हम इस थ्री को आंसर को भी एक पोजीशन शिफ्ट कर रहे हैं। ये मैं यहाँ पे दोबारा एक्सप्लेन इसलिए नहीं कर रहा हूँ, बाकी आप समझते ही हैं। अब तीसरे डिजिट को उठाते हैं जो कि हमारा थे टू और टू। अब हमें टू में से टू माइनस करना है, लेकिन यार पहले जो हमारा कैरी का हिसाब किताब चुट्टा करते हैं, इसमें से एक गया भी था, इसने कैरी दिया था जब वन की मदद करी थी या फिर ज़ीरो की मदद करी थी, तो वो टू में से उस कैरी को हम जोड़ेंगे या फिर एक तरह से बोरो को हटाएंगे तो ये वन रह जाएगा। अब यार ये वन फिर से कहेगा यार मेरे से नहीं हो रहा, मैं टू को तो नहीं हरा पाऊंगा, मुझे इसको दो देने हैं, मेरे पास तो एक ही है। तो ये अपने लेफ्ट वाले के पास जाएगा मदद मांगने, ये इससे कहेगा यार मुझे एक उधार दे दे, ये कहेगा चल ले ले यार, ये इसको माइनस वन का कैरी दे देगा और इसमें खुद आके जितना हमारा बेस है उतने नंबर जुड़ जाएंगे आठ। अब ये हो गया नौ, नौ में से दो गए सात, ये सेवन हमारा आंसर का पार्ट बना और इधर माइनस वन बच गया।
आखिरी वाले एलिमेंट्स को उठाएं तो इस तरफ कुछ बचा नहीं है, इस तरफ ज़ीरो है और इस तरफ वन था, तो बेसिकली हमें वन में से ज़ीरो माइनस करना था। लेकिन उससे पहले जो हमारा वन था एन टू का बड़े नंबर का, उसका कैरी है उसके पास एक, उसका हिसाब किताब करें तो हिसाब किताब करेंगे, वन में से वन गया ज़ीरो, ज़ीरो में से हमें ज़ीरो माइनस करा, हमारे पास ज़ीरो बच गया और ज़ीरो हमारे आंसर में जुड़ गया, जो कि हमें ज़रूरत थी नहीं लिखने की, इसलिए हमारा आंसर क्या आ गया seven thirty four, seven thirty four in the base eight, octal base में। अब आपने देखा ना हमने डेसिमल में कन्वर्जन किया, ना हमने कोई एक्स्ट्रा कन्वर्जन की, हमने इसी उसमें आंसर लिख दिया। अब आप देख रहे होंगे सभी प्रोसेस में वो क्या रहा है, जब हम इसको कर रहे हैं तो जो हमारा रिमाइंडर आ रहा है सभी केसेस में, यहाँ चाहे थ्री देखिए, जो हमारा फाइनल यहाँ से आउटपुट आ रहा है, ये हमारा आंसर का पार्ट बन रहा है। सॉरी मैंने इसे रिमाइंडर कह दिया, जो भी हमारा माइनस करके आउटपुट आ रहा है। और जो हमारा कैरी है हम नेक्स्ट पोजीशन पे भेज रहे हैं, अगर वो उसको डिवाइड नहीं कर पा रहा है तो हमें नेक्स्ट पोजीशन पे माइनस वन का कैरी भेजना है। ठीक है, चलिए इस, इसी को कोड करने की कोशिश करते हैं हम अपने सी प्लस प्लस में। ठीक है, अब हमारे पास आपके लिए इनपुट आउटपुट मैनेज किए गए हैं, आपको बस कोड लिखना है फंक्शन में। आपको इनपुट दिया गया है बी बेस, जिसमें कि हमें कन्वर्ट करना है, या जिसमें दोनों नंबर्स दिए गए हैं जिसमें हमें आंसर चाहिए, कन्वर्ट भी नहीं करना। एन वन हमारा छोटे वाला नंबर, एन टू बड़े वाला नंबर, ये कंस्ट्रेंट है क्वेश्चन का, मान के चल रहे हैं एन टू एन वन से बड़ा होगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। अब हमें अपना आंसर बनाना है तो सबसे पहले हम एक वेरिएबल ले लेंगे इंट आंसर। इंट आंसर, अभी हमारे पास आंसर में कुछ नहीं है, हम उसको जीरो इनिशियलाइज कर देंगे। अब आपने देखा था हमें कैरी की ज़रूरत पड़ रही थी हर पोजीशन पे, तो हमें कैरी का वेरिएबल बना लेंगे इंट कैरी बराबर ज़ीरो अभी के लिए, क्योंकि उसमें कुछ है नहीं। अभी कोई काम हमें रिपीटेडली हमें क्या हम क्या कर रहे थे, बार बार डिजिट्स उठा रहे थे दो आखिरी वाले या फिर हर पोजीशन के, और उनको उनमें ऑपरेशंस परफॉर्म कर रहे थे, तो वो ऑपरेशंस बार बार हो रहे थे, तो एक लूप लगाऊंगा मैं। लेकिन वो ऑपरेशंस कब तक होंगे, उसकी कंडीशन क्या होगी, इस केस में ज़्यादा कुछ नहीं, जब तक एन टू यानी कि जो बड़ा नंबर है हमारा वो ख़त्म नहीं हो जाता। हमारे फाइनल आंसर में जब तक हमारा बड़ा नंबर है, यानी कि हमारा फाइनल आंसर अभी बाकी है, उसमें वो जुड़ेगा, तो हमारे जब तक बड़ा आंसर ज़ीरो नहीं हो जाता, ज़ीरो से कुछ भी उसमें बचा हुआ है वो, हाँ, तब तक हमारा लूप चलेगा, तब तक हमारा काम चलेगा। चलिए अब हम क्या करेंगे, पहले int left digit, last digit of one लेंगे एन वन मॉड्यूलो टेन। ये क्या क्या है ये मैं प्रीवियस वीडियो में एक्सप्लेन कर चुका हूँ, तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं। बाकी बेसिकली हमने क्या क्या आखिरी के डिजिट्स उठाए दो, दोनों नंबरों के, last digit of two N two modulo ten. यहाँ से हमने लास्ट डिजिट उठा लिया। अब इन नंबर्स को रिड्यूस भी करेंगे ताकि नेक्स्ट टाइम हम इन्हें यूज़ करें तो आखिरी दो डिजिट हमने L D one L D two में ले लिए, तो हमें अगली बार उनकी ज़रूरत नहीं है, ताकि ये काम रिपीटेडली लास्ट डिजिट्स पे हो सके। तो नंबर्स को रिड्यूस कर रहे हैं, एन वन बराबर N one by ten, N two बराबर एन टू बाई टेन। ठीक है, ये हमने कर दिया है। इसके बाद हम क्या करेंगे, हमें जो हमारा आंसर था, जो हम इन्हें L D one L D two में से एल डी वन को माइनस करेंगे और कैरी वगैरह के एक वो ले लेते हैं, वो नंबर ले लेते हैं। हमने लिया इंट डिजिट equal to, अभी इसको ज़ीरो इनिशियलाइज कर देते हैं, ठीक है। और डी टू जो था हमारा, अब आप देखिए कुछ भी होता था तो हम पहले क्या करते थे, डी टू जो बड़ा नंबर था उसका हिसाब किताब करते थे कि यार उसके पास कैरी है कैरी नहीं है, तो वो कर लेते हैं। हमारा L D two last digit of two बराबर L D two plus carry उसमें जुड़ जाता था। ये हमने कैरी का हिसाब किताब कर दिया उसका। अगर कैरी होगा तो वो एक से रिड्यूस हो जाएगा, जो कि बोरो होता था एक्चुअली, हम उसको कैरी की तरह यूज़ कर रहे हैं, वरना अगर ज़ीरो हुआ तो एज इट इज़ रह जाएगा, ठीक है। अब कंडीशन आती है, अगर अब आपने देखा था दो काम होते हैं, अगर मेरा L D two L D one को हरा पा रहा है कि नहीं हरा पा रहा, उसके पास इतना पैसा है कि उसका उधार दे दे या नहीं दे दे। अगर दे पा रहा है तो उस केस में हम डायरेक्टली माइनस कर सकते हैं, अगर नहीं तो उसको क्या ज़रूरत पड़ रही थी, कैरी लेने की, एक तरह से बोरो लेने की ज़रूरत पड़ रही थी, जिस केस में वो कैरी माइनस वन आगे भेज रहा था। तो इफ़ पहले तो बात करते हैं यार कि अगर if L D two greater than equal to, यानी कि उससे बड़ा है या बराबर है एल डी वन के, यानी कि फिर तो उसको माइनस कर देगा, ज़ीरो तक अपना आंसर ले आएगा। तो हम क्या करेंगे, हमारा जो कैरी है वो कैरी आगे नहीं जाएगा, कुछ बोरो नहीं किया उसने तो कैरी हमारा ज़ीरो ही रहेगा, और हमारा जो डिजिट है जो आंसर का पार्ट बनेगा वो हो जाएगा L D two minus L D one, last digit of two minus last digit of one. मगर अगर ऐसा नहीं है, अगर उसको ज़रूरत है कि भाई मुझे कुछ चाहिए, मैं इसका उधार नहीं चुका पाऊंगा, मैं इसको नहीं हरा पाऊंगा, तो क्या करेगा, बोरो लेगा। बोरो लेगा यानी कि कैरी को हमने माइनस वन कर दिया अगले डिजिट के लिए, और हमारा जो डिजिट था उसमें भी कुछ चेंजेस आएंगे। हमारा जो एल डी टू था उसमें चेंजेस आएंगे। पहले तो एल डी टू में आपने देखा होगा बेस जितना था हमारा बेस आगे जुड़ जाता था, तो एल डी टू हमारा एल डी टू प्लस हमारा बेस हो जाता था। और अब हम डिजिट जो आंसर था हमारा वो आंसर हमारा एल डी टू, अब एल डी टू हमने अपडेट कर दिया है, बेस उसमें जोड़ दिया है, माइनस एल डी वन कर दिया, ये हमारा हो गया है। लेकिन अभी तो डिजिट बना है, अब इस डिजिट को हमें आंसर में भी जोड़ना है। आंसर बराबर answer plus digit into power, क्योंकि मुझे हर बार उसको शिफ्ट करना है तो मैं पावर पावर इंटू टेन कर दूंगा। ये मैंने क्या किया, ये आप पिछली वीडियो में जाके देख सकते हैं, मैं यहाँ पे दोबारा एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। हम एक वेरिएबल ले लेते हैं इंट पावर, क्योंकि जो रिजल्ट है मेरा, जो उसमें डिजिट आ रहा था हर बार, मुझे उसको एक पोजीशन शिफ्ट करना था, ये उसके लिए है। Int power equal to one starting में, ठीक है। ये सब हो गया है। और हमारा अगर हम देखें वाइल लूप से बाहर आके हमें आंसर रिटर्न कर देना। अगर वाइल लूप से हम जब बाहर आ जाएंगे हमारा सारा काम हो जाएगा, एन एन टू खत्म हो चुका, हमारा फाइनल रिजल्ट बन चुका है, हमारे आंसर में हमारा टोटल आंसर होगा। तो हम आंसर को रिटर्न कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे गेट डिफरेंस से जो आएगा उसको हमें सी आउट भी करना है यहाँ पे आउटपुट के लिए, और इसको चला के देखते हैं, आउटपुट ठीक आ रहा है। फाइनल सबमिट करके देखते हैं।
ये चल जाना चाहिए, बिल्कुल ये चल गया है। ये हमारा कंसेप्ट था और कोड था सी प्लस प्लस में any base subtraction के लिए। मैं होप करता हूँ, आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर ऐसा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा वीडियो को, कमेंट्स कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, पीयर्स के साथ। सब्सक्राइब कीजिएगा pepcoding डॉट कॉम को यार, हमें मोटिवेशन मिलेगी ताकि ना हम अच्छा क्वालिटी कंटेंट और बना सके, अगर जितना शेयर होगा जितना लाइक होगा। एंड वी आर ब्रिंगिंग ये सब फ्री ऑफ कॉस्ट हम आपके लिए ला रहे हैं यार, क्वालिटी कंटेंट है, इससे अच्छा कंटेंट हिंदी में पूरे इंडिया में डीएसए में नहीं मिलेगा आप लोगों को। चलिए अपना ख्याल रखिएगा, धन्यवाद।